इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। प्रोजर 10 टैबलेट स्टेटिन नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है। इसका उपयोग कॉलेस्ट्रॉल को कम करने और हृदे रोग के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है। कॉलेस्ट्रॉल एक वसायुक पदार्थ है जो आपकी रक्त वहिकाओं में बनता है और संकुचन का कारण बनता है जिससे दिल का दौरा या स्ट्रोक हो सकता है। ट्रोजर दस टैबलेट एक व्यापक रूप से निर्धारित दवा है और इसे लंबे समय तक उपयोग के लिए सुरक्षित माना जाता है। इसे भूजन के साथ या खाली पेट लिया जा सकता है। आप इसे दिन में किसी भी समय ले सकते हैं लेकिन कोशिश करें कि इसे हर दिन एक ही समय पर लें। उच्छ कॉलेस्ट्रोल वाले अधिकांच लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं। लेकिन आपकी दवा को रोखना आपके कॉलेस्ट्रोल के स्तर को बढ़ा सकता है, जिससे आपकी स्थिती खराब हो सकती है और हिरदे रोग और स्ट्रोक का खत्रा बढ़ सकता है। अपने कॉलेस्ट्रोल के स्तर की नियमित जांच करवाना महत्वपूर्ण है। यह दवा उपचार कारेक्रम का केवल एक हिस्सा है, जिसमें स्वस्था हार, नियमित व्यायाम, धूम्दपान बंद करना, शराब का सेवन कम करना और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। आप इस दवा को लेते समय सामान्य रूप से खा सकते हैं, लेकिन उन खाते पदार्थों से बचने की कोशिश करें जिन में वसा अधिक हो। इस दवा का उप्योग लीव की बीमारी जैसी स्थितियों में नहीं किया जाना चाहिए। साथ ही, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को यह दवा नहीं लेनी चाहिए क्यूंकि यह विकास शील बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है। मधुमेक के रोगियों को यह दवा लेते समय अपने रक्च शरकरा के स्तर की निगरानी करनी चाहिए। क्यूंकि इससे रक्च शरकरा के स्तर में वृध्धी हो सकती है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।